जश्पूर जिले के पत्थल गाउं थाना शेत्र सित ग्राम पंचायत शिवपूर में खाने को लेकर विवाद होने पर पती ने पत्नी की हध्या कडा ली समय पर खाना नहीं देने पर नाराज पती ने पत्नी पर धारदार हतियार से ताबर तोड़ हमला कर निर्मम हध्या कर दी पत्थलगाओं पुलीस ने आरोपी पती को गिरफ्तार कर लिया है और मामले की जांच में जुट गई है इस पूरे मामले को लेगर पत्थलगाओं थाना प्रभारी सह प्रसीक्षू S.D.O.P. भानु प्रताप चंदराकर ने बताया कि मुलित का द्वारा पती के समय पर खाना नहीं दिये जाने से नाराज था इस दवरान दोनों में विवाद हुआ और आरोपी पती ने धारदार कुलहाडी से वार कर पत्नी की हद्या कर दी पुलिस ने मर्क कायम कर शौ को पीएम के लिए भेज दिया है आरोपी को विरासत में लेकर पुछताज भी की जा रही है मेरा आथको दस्वधी आए तो गर्विसा फिर देखा की प्राथान सलगत्तत पूर मेलों अलोग बुलावा तो आवस अलोग पुलावा अलोग तेका क्या अलोग? मम्मी मैं पापा मेरे मामी को माँ देहा गया था है चासंद आवस रहा है यह थाना बथ्छलगाव के अंतरगत शिरपूर में एक भश्चना की सुझना मिली थी जिसमें मिटिका तीजियमत पहकरा पति तूलसी पेगरा उसका आपसी विवाद होके रहता था तो कर राथ में सराव के नसे में उसके पती तूलसी पेगरा ने धाल्डार हत्यार से इसके सर पर मार कर इः कि हत्या कर लिए इसको तंग्या से मारा गया था आरोपी को गरफ्तार कर लिया है और विए इसमें गारी है